दोस्तों, बिहार में सिक्योरिटी गार्ड की नई भर्ती आई है तो चलिए इस नई भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी देखिए। यह दोस्तों गवर्नमेंट जॉब यानी सरकारी नौकरी के लिए भर्ती है, परमानेंट जॉब है। इसमें आपको अच्छा खासा सैलरी मिलने वाला है। क्वालिफिकेशन में देखिएगा दोस्तों तो कोई इसमें कंडीशन नहीं है, बस अगर आप बारहवीं पास है तो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म भराना शुरू हो गया है तो ऑफिशियल वेबसाइट से आप सभी को कैसे फॉर्म फिलअप करना है सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं। और इसमें दोस्तों सबसे पहले एग्ज़ाम है और एग्ज़ाम का पैटर्न आप देखिएगा तो बहुत ही अच्छा रखा गया है और देखने के बाद आपको भी यही लगेगा कि ऐसा ही पैटर्न सभी एग्ज़ाम में रहना चाहिए, इसी अनुसार क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए। तो इसमें एक एग्ज़ाम लिया जाएगा और इसके बाद अन्य प्रक्रिया क्या कुछ है सभी चीज़ों के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। फॉर्म के लिए दोस्तों पहला जो कंडीशन है अठारह साल, अगर आपका एज मिनिमम अठारह साल कंप्लीट हो गया है तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए योग्य है। दूसरा कंडीशन है बारहवीं पास, तो इस तरह की भर्ती बहुत सालों के बाद दी जाती है, तो इसलिए आप सभी को इस फॉर्म को ज़रूर फिलअप करना है। तो चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पर और कैसे क्या तैयारी करना है इसके बारे में भी आप सभी को बताने वाले हैं। ये रहा दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट और इसी वेबसाइट के माध्यम से आपको फॉर्म फिलअप करना है। आगे आपको विज्ञापन एडवर्टाइजमेंट नोटिस भी दिखाने वाले हैं जिसमें कैसे क्या सिलेक्शन होगा, सिलेबस क्या कुछ रखा गया है, कितने क्वेश्चन क्या कुछ पूछे जाएंगे। तो चलिए के करके सभी चीज़ों के बारे में देखिए। फॉर्म भरने की जो पहली प्रक्रिया है दोस्तों, पहला तो रजिस्ट्रेशन है, रजिस्ट्रेशन कीजिएगा, फिर आपको यूज़र नेम पासवर्ड मिलेगा, इसके बाद लॉगिन कीजिएगा। लॉगिन करने के बाद आपको अप्लाई करना है। तो अप्लाई के समय आपको qualification details, address, photo, signature ये सब चीज़ें अपलोड करना पड़ेगा। फिर इसके बाद आपको पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट के बाद फिर यहाँ से आप अपना रिसीविंग ले सकते हो और भविष्य के लिए आपको रखना है। यहाँ पर देखिएगा तो मोबाइल नंबर कहा गया है बिल्कुल सही देने के लिए और ईमेल आईडी आप अपना दीजिए। इसके बाद यहाँ पर क्वालिफिकेशन इन सभी चीज़ों के बारे में है। और जब आपको रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो या तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर यानी आवेदन संख्या या मोबाइल नंबर से लॉगिन कर सकते हैं, पासवर्ड आपको रजिस्ट्रेशन के समय मिलेगा। तो रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर रजिस्टर नौ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिएगा तो पहला तो निर्देश यह है कि आपको डेट ऑफ बर्थ और नाम, फादर्स नेम, ये सब चीज़ें जो है मैट्रिक के सर्टिफिकेट या मार्कशीट पर जो भी है स्पेलिंग है वही हूबहू यहाँ पर फिलअप करना है। तो जिसमें आपको अपना उम्मीदवार का नाम, फिर नाम फिर से दोबारा, मोबाइल नंबर, इसके बाद यहाँ पर जेंडर है, बिहार के निवासी है तो अगर आप बिहार के निवासी है तो यस सेलेक्ट कीजिएगा। फिर यहाँ पर आपको आरक्षण का लाभ मिलेगा, आप जिस भी कैटेगरी से है सभी का यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो क्या आप सरकारी कर्मचारी यानी बिहार सरकार के अंतर्गत जॉब में है, तो अगर आप जॉब में है तो यस सेलेक्ट कीजिएगा, नहीं तो नो। और इसके बाद कहा गया कि आप एक्स सर्विस मैन है यानी कि भूतपूर्व सैनिक है, तो यहाँ पर यस नो जो भी है, डेट ऑफ बर्थ और एक अगस्त 2022 के अनुसार एज मांगा जा रहा है तो यहाँ पर काउंट होकर आ जाएगा ईमेल आईडी। इसके बाद यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक कीजिएगा, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो फिर यहाँ पर लॉगिन आपको करना है।
ये तो हो गया दोस्तों फॉर्म भरने की प्रक्रिया के बारे में। अब यहाँ पर बात करते हैं कि इस फॉर्म भरने के लिए क्या कुछ क्वालिफिकेशन है, अन्य चीज़ों के बारे में देखिए। तो फॉर्म भराना जो शुरू हो गया है 25 अप्रैल 2023 से और लास्ट डेट जो रखा गया है 16 मई 2023। तो लास्ट डेट से पहले ही आप सभी को फॉर्म फिलअप कर लेना है। लास्ट समय में क्या होगा दोस्तों कि वेबसाइट सही तरीके से काम
और फिर आप फॉर्म सही तरीके से फिलअप नहीं कर पाइएगा। अब यहाँ पर चलिए देखिए सैलरी कितना क्या मिलने वाला है। तो यहाँ पर आप देखिएगा विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार तेईस के अंतर्गत सुरक्षा प्रहरी यानी कि सिक्योरिटी गार्ड की भर्ती दिया गया है और इस फॉर्म को आपको फिलअप करना चाहिए यानी आपके लिए कितना फ़ायदेमंद है ये फॉर्म भरना। तो सभी चीज़ों के बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए, आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा तो ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना है। सैलरी के बारे में देखिएगा तो लेवल तीन का जॉब है, इक्कीस हज़ार सात सौ दोस्तों बेसिक सैलरी है और इस इक्कीस हज़ार सात सौ में हाउस रेंट जुटेगा, महंगाई भत्ता यानी डीए जुटेगा, सब कुछ जुट करके जब आपका शुरू का सैलरी की बात करें तो तैंतीस चौंतीस हज़ार आपका सैलरी इसमें मिलने वाला है। तो आप देख सकते हैं कितना अधिक सैलरी है, यानी बिहार पुलिस कांस्टेबल के समान ही इसमें सैलरी सारा कुछ रखा गया है। इसके बाद देखिएगा तो ऑनलाइन आवेदन की तिथि जो है 25 अप्रैल से शुरू है, 10 मई 2023 लास्ट डेट है। इसके बाद देखिएगा तो यहाँ पर सुरक्षा प्रहरी का जो पोस्ट है इसमें प्रतियोगिता परीक्षा कार्यक्रम की सूचना सारा कुछ bihar vidhansabha के वेबसाइट पर दी जाएगी। सीटों की संख्या आप देखिएगा तो जनरल कैटेगरी में उनतीस है, ईडब्ल्यूएस में सात, एससी में दस, एसटी में एक है, ईबीसी में बारह, बीसी में नौ है। इसके बाद पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए एक। तो इस तरह से कुल मिलाकर यहाँ पर आप सीटों की संख्या देख सकते हैं। पहला कंडीशन यहाँ पर है भारत का नागरिक होना अनिवार्य है। अगर आप दूसरे राज्य से हैं तो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन के बारे में देखिएगा, राज्य सरकार केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त इंटरमीडिएट परिषद बोर्ड से किसी भी विषय में इंटरमीडिएट अथवा समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, यानी परसेंटेज मार्क्स का कोई कंडीशन नहीं है, बस आप बारहवीं पास है तो इस फॉर्म को भरने के लिए योग्य है। आरक्षण का लाभ बिहार के निवासियों को दिया जाएगा। फॉर्म भरते इसमें आपके पास अगर आप B C B C category से आते हैं तो नॉन क्रीमीलेयर प्रमाण पत्र होना चाहिए, तो ये आप ज़रूर बना लीजिए। जाति आवासीय आय बनने के बाद नॉन क्रीमीलेयर एन सी एल के लिए आप नॉन क्रीमीलेयर प्रमाण पत्र के लिए आप सभी अप्लाई कर सकती है। ये जो चाहिए B C B C category के लिए, और ई डब्ल्यू एस से आते हैं तो ई डब्ल्यू एस से संबंधित आपको प्रमाण पत्र देना पड़ेगा, एस सी एस टी है तो उससे संबंधित आपको प्रमाण पत्र देना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर फ्रीडम फाइटर के बारे में, अब चलिए एज के बारे में देखिए तो एक अगस्त 2022 से दोस्तों काउंट किया जा रहा है। तो यहाँ पर देखिएगा जो अधिकतम एज वाले हैं उसके लिए यहाँ पर थोड़ा राहत है कि पीछे से काउंट किया जा रहा है। तो देखिएगा मिनिमम का जो कंडीशन है अठारह साल, और जनरल कैटेगरी में बात करें तो पुरुष महिला दोनों के लिए है पच्चीस साल का कंडीशन।
B C B C category में सत्ताईस साल का कंडीशन है। B C B C category में महिलाओं के लिए अट्ठाईस साल का कंडीशन है। S C S T category में तीस साल, यानी जनरल कैटेगरी में महिला पुरुष दोनों के लिए पच्चीस साल हो गया। बी सी बी सी में पुरुष के लिए है सत्ताईस साल, महिला के लिए है अट्ठाईस साल, एस सी एस टी में पुरुष महिला दोनों के लिए है तीस साल। इसके बाद तीन साल का छूट, तो अगर आप बिहार सरकार के अंतर्गत जॉब में है तो तीन साल अगर कंप्लीट हो गया है तो यहाँ पर अधिकतम आयु सीमा में आपको पाँच साल का छूट दिया जाएगा। तो जिसके बारे में यहाँ पर है तो ये छूट का लाभ उसी को मिलेगा जो जॉब में है। यानी अगर आप बिहार पुलिस कांस्टेबल के पोस्ट पे तीन साल से जॉब में है तो यहाँ पर एज में आपको पाँच साल का छूट मिल जाएगा। अगर आप किसी दूसरे जॉब में भी है तो भी आपको यहाँ पर एज में छूट मिलने वाला है। इसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों हाइट का कंडीशन, तो हाइट यहाँ पर यह है कि बिहार पुलिस कांस्टेबल से थोड़ा अधिक इसमें मांगा जा रहा है। हाइट देखिएगा तो एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है, तो वैसे भी देखिएगा तो 170 नहीं है आर्मी की तरह, तो इसमें से बहुत कम ही छात्र छटने वाले हैं। इसके बाद तराई क्षेत्र के निवासियों के मामले में 2.4 सेंटीमीटर की शिथिलनीय यानी कि छूट दिया जाएगा। और इसके बाद छाती का देखिएगा तो छिहत्तर पॉइंट पाँच से फुला करके इक्यासी होना चाहिए। इसके बाद महिलाओं के लिए, तो महिलाओं के लिए बिहार पुलिस कांस्टेबल में भी 155 का कंडीशन है और यहाँ भी एक सौ चौवन पॉइंट छः सेंटीमीटर यानी बिहार पुलिस कांस्टेबल से कम ही मांगा जा रहा है। और तराई क्षेत्र के निवासियों के मामले में 2.4 सेंटीमीटर की शिथिलनीय यानी छूट दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आया है तो आँख का यहाँ पर होना चाहिए छः बाय बारह का होना चाहिए। तो इस सभी चीज़ों में आप नहीं छटने वाले, ये सभी जॉब में ऐसा ही कंडीशन दिया हुआ रहता है। इसके बाद देखिएगा परीक्षा की पद्धति, तो सुरक्षा प्रहरी पदों के लिए एक प्रारंभिक परीक्षा यानी ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्जाम लिया जाएगा। इस एग्जाम में दोस्तों टोटल सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके लिए आपको दो घंटे का समय मिलने वाला है। अब यहाँ पर आप देखिएगा तो इस परीक्षा में टोटल सौ प्रश्न होंगे, प्रत्येक प्रश्न एक अंक की होगी और इस तरह से परीक्षा जो है टोटल सौ अंक का है। क्वेश्चन लैंग्वेज यहाँ पर हिंदी अंग्रेजी दोनों में दिया हुआ रहेगा। अब पैटर्न के बारे में देखिएगा दोस्तों तो इसमें पैटर्न बहुत ही अच्छा रखा गया है। गणित में प्रश्नों की संख्या 50 होगी, यानी मैथ में 50 है। अगर आप 50 में से 45 क्वेश्चन बना लीजिएगा तो आपका सिलेक्शन होने का बहुत ज़्यादा चांस है। और मैथ ये नहीं है कि बहुत हार्ड इसमें पूछा जाएगा, नॉर्मल ही पूछा जाएगा। और अगर आप सभी तैयारी करना चाहते जाइए फटाफट Success Planet एप्लीकेशन से जुड़ जाइए, वहाँ पर आप लोगों को बहुत ही कम प्राइस पर यह कोर्स उपलब्ध होगा। और इसमें आप लोगों को गणित की अच्छे तरीके से तैयारी करवाएंगे जिसमें आप पूरा का पूरा स्कोर कर पाए। गणित में दोस्तों एरिथमेटिक यानी अंकगणित से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, एडवांस मैथ यानी त्रिकोणमिति, ज्यामिति, इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन इसमें नहीं पूछा जाएगा। तो सबसे अधिक आपको गणित पर ही ध्यान देना है। इसके बाद देखिएगा समान अध्ययन प्रश्नों की संख्या, तो समान अध्ययन में दोस्तों यहाँ पर GK, science, current affairs, Bihar GK सभी शामिल हो गया। टोटल मिलाकर 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा। परीक्षा जो है ऑफलाइन ओएमआर सीट पर लिया जाएगा। तो इन सभी चीज़ों का यहाँ पर निर्देश दिया हुआ है। और इसके बाद देखिएगा तो अधिक आवेदन प्राप्त होने पर प्रारंभिक परीक्षा एक से अधिक चरणों में होगी और उस कंडीशन में यहाँ पर सामान्यीकरण प्रक्रिया अपनाया जाएगा। तो वैसे ही इसमें देखिएगा तो बहुत अधिक फॉर्म ये नहीं है कि फिलअप होने वाला है, लगभग लाख डेढ़ लाख कैंडिडेट फॉर्म फिलअप करेंगे और ये परीक्षा एक ही पाली में होगी, तो इसलिए नॉर्मलाइजेशन परसेंटल ये सब चीज़ें किया ही नहीं जाएगा।
इसके बाद देखिएगा पाठ्यक्रम का तो गणित में यहाँ पर सभी टॉपिक है, जो भी टॉपिक है दोस्तों इसी से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके बाद समान अध्ययन में देखिएगा तो करेंट अफेयर्स है और बिहार राज्य भारत, इसके बाद हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, जो भी यहाँ पर टॉपिक है इसी से मिलाकर क्वेश्चन पूछा जाएगा। सिलेबस में जो टॉपिक है उसी से संबंधित पूछा जाएगा। यहाँ पर आप सभी को जैसे यहाँ पर देखिएगा जीके में तो पंचवर्षीय योजना है, तो इन सभी टॉपिक से दोस्तों पाँच पाँच क्वेश्चन करके पूछा जाएगा। तो ये सब टॉपिक आपको ज़रूर देख करके जाना है और एक सेपरेट वीडियो में आप लोगों को फिर से बताएंगे कैसे कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है, कौन कौन सा बुक पढ़ना है, जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए। प्रारंभिक परीक्षा में देखिएगा तो तीस प्रतिशत का कंडीशन है, लेकिन तीस प्रतिशत पर आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला। लगभग आपको सत्तर प्रतिशत इसमें मार्क्स लाना पड़ेगा, यानी एक सौ में से सत्तर क्वेश्चन सही होगा, पचहत्तर सही होगा तो आपका रिजल्ट हो जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा में देखिएगा तो वैकेंसी का दस गुना अभ्यर्थियों को फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। इसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा और फाइनल मेरिट कैसे क्या बनेगा तो यहाँ पर इसके बारे में बताया गया है। यहाँ पर देखिएगा फिजिकल टेस्ट में तो बिहार पुलिस के तरह ही इसमें कंडीशन है, टोटल सौ अंक का कंडीशन है। यहाँ पर देखिएगा तो सभी कोटि की पुरुषों के लिए एक मील की दूरी छः मिनट में, यानी तेज, जितना तेज़ आप दौड़िएगा उस अनुसार आपको मार्क मिलेगा। और सबसे खास बात यह है दोस्तों कि इसमें गोला फेंक, ऊंची कूद, ये सब कंडीशन बिहार पुलिस के तरह नहीं है, बस दौड़ के आधार पर मार्क्स मिलेगा। अगर आप यहाँ पर पाँच मिनट से अधिक और पाँच मिनट बीस सेकेंड तक दौड़ लीजिएगा तो अस्सी अंक ये कंडीशन पूरा कर लीजिएगा तो आसानी से आपका मेरिट बन जाएगा। आप सभी ये सोच रहे होंगे दोस्तों कि इसमें फिजिकल के आधार पर सिलेक्शन है तो फिर नहीं हो पाएगा। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर रिटेन एग्जाम सौ मार्क्स का है और रिटेन में उसी का सिलेक्शन होगा जो पढ़ने वाले कैंडिडेट है, जो अस्सी मार्क्स लाएंगे, पचहत्तर लाएंगे, उसी का सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पर देखिएगा जो पढ़ने वाले छात्र वो फिजिकल में बहुत बेहतर नहीं रहते हैं, जैसा आपका कंडीशन है वैसा ही दूसरे कैंडिडेट का भी कंडीशन है। तो यहाँ पर अगर आप ये साठ वाला में भी अगर आप दौड़ लीजिएगा तो भी आपका इसमें फाइनल रूप से सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि देखिएगा दौड़ में क्या होता है दोस्तों कि यहाँ पर वैकेंसी का दस गुना यानी सात सौ कैंडिडेट का रिजल्ट दिया जाएगा। इसमें से फिफ्टी परसेंट सीधा ये छः मिनट वाला जो कंडीशन है ये भी पूरा नहीं कर पाएगा। बाकी यहाँ पर देखिएगा तो मैक्सिमम कैंडिडेट जो है ये चालीस अंक वाला जो कंडीशन इसी के अंदर रहेंगे, फिर यहाँ पर साठ अंक वाले में कुछ आ पाएंगे और कुछ अस्सी अंक वाले में। तो इसलिए आप सभी को इस फॉर्म को ज़रूर फिलअप कर देना है। बाकी इसमें दौड़ ही और कुछ चीज़ें नहीं हैं। सभी कोटि की महिलाओं के लिए देखिएगा तो छः मिनट में एक किलोमीटर दूरी दौड़ना है, पाँच मिनट में दौड़ जाते हैं तो सौ अंक, पाँच मिनट से अधिक, पाँच मिनट बीस सेकेंड में दौड़ने पर अस्सी अंक आपको मिलने वाला है। परीक्षा शुल्क के बारे में देखिएगा तो छः सौ पचहत्तर रुपये का कंडीशन है और महिलाओं के लिए एक सौ अस्सी रुपये का कंडीशन है। अगर आप पुरुष है तो आपको छः सौ पचहत्तर रुपये का पेमेंट देना पड़ेगा और महिलाओं के लिए एक सौ अस्सी रुपये का पेमेंट है। मेधा सूची कैसे बनेगा तो मेधा सूची दोस्तों फिजिकल टेस्ट में जो कि दौड़ है एक सौ अंक निर्धारित है, इसी में मार्क्स के आधार पर आपका बनने वाला है। सबसे पहले लिखित परीक्षा देना है, लिखित परीक्षा में वैकेंसी का दस गुना अभ्यर्थियों का रिजल्ट दिया जाएगा।
तो ये तो हो गया दोस्तों फॉर्म भराने का जो डेट है 25 अप्रैल से लेकर के 16 मई 2023 लास्ट डेट है। तो यहाँ पर इसके बारे में भी आप सभी को समझ में आ गया। अप्लाई ऑनलाइन के लिए आपको सभी को फॉर्म में सभी चीज़ें सही जानकारी देना है। इसके बाद देखिएगा तो परीक्षा में चीटिंग ये सब चीज़ें नहीं करना, नहीं तो आपको परीक्षा से निष्कासित कर दिया जाएगा। इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। तो फॉर्म भरने के लिए दोस्तों आप सभी जाइए bihar vidhansabha के ऑफिशियल वेबसाइट पर। ये देखिएगा तो ये रहा दोस्तों bihar vidhansabha का ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर देखिएगा तो ये इंपॉर्टेंट नोटिस है, ये एडवर्टाइजमेंट है, इसको डाउनलोड करके आप पूरा पढ़ सकते हैं। और ये अप्लाई ऑनलाइन का लिंक है, इस पर आप क्लिक करके फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, जो कि विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार तेईस के अंतर्गत ये भर्ती आई है। लास्ट डेट 16 मई 2023 रखा गया है। और दोस्तों आप में से कौन-कौन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखना चाहते हैं कि इसमें कैसे का क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि आप देखिएगा तो इसमें 50 क्वेश्चन मैथ ही है। तो मैथ में अगर आप अच्छा स्कोर कर लीजिएगा तो आसानी से आपका मेरिट बनने वाला है। नेगेटिव मार्किंग नहीं रखा गया है, बाकी पैटर्न सारा कुछ बहुत ही अच्छा है। और आप सभी दोस्तों किस वैकेंसी की बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, बिहार पुलिस, बिहार दरोगा, बिहार एसएससी, कमेंट करके ज़रूर बताइए। और कौन-कौन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखना चाहते हैं, हम आप लोगों को प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी प्रोवाइड करवाएंगे। तो आप सभी फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए।